Hello everyone, welcome back to my channel once again. मैं Pankaj Kumar इस वीडियो में आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ Google kickstart round F 2022 का सेकंड प्रॉब्लम, जिसका नाम है Water Container System, राइट। तो मेरे नज़रिए से क्वेश्चन काफ़ी बढ़िया है एंड I hope कि आप इसमें ना स्ट्रगल तो किए ही होंगे, आपको कुछ डाउट होगा, ठीक है। तो अगर आपको उस तरह का कोई डाउट है, आपके मन में कोई किसी तरह की कन्फ्यूजन इसमें है, आपसे solve होने में प्रॉब्लम हुई, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखना, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे, राइट। एंड अगर आपका फिर भी नहीं क्लियर होता तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ, उसका प्रॉपर एक्सप्लेनेशन मैं आपको ज़रूर दूंगा। ओके, तो क्वेश्चन को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल पर बने रहने के लिए चैनल को Subscribe करना एंड बेल आइकन को प्रेस कर लेना, राइट। क्वेश्चन पे मूव करते हैं। क्वेश्चन का स्टेटमेंट जो है वो थोड़ा सा बड़ा है, इसमें लेंदी में बोलूँगा तो मैं आपको लाइन बाय लाइन तो नहीं पढ़ रहा, बट मैं क्या करूँगा, आपको समझाऊंगा वन नोट पे इसको स्केच वे में। एंड इसके लिए मैं ये जो टेस्ट केस यहाँ पे दिया हुआ है, ठीक है, ये डायग्राम, तो डायग्राम से काफ़ी इन लोगों ने बढ़िया तरीके से समझाया है। इसी, अ, टेस्ट केस को मैं एक्सप्लेन करूंगा एंड आपको सारा क्वेश्चन जो है एक्सप्लेन करूंगा वहाँ पे, ठीक है। ओके, तो यहाँ पे क्या है, आपके पास एक Water Container System, जो कि नाम से समझ में आ रहा है आपको, Water Container System, तो ये आपके पास है। अब Water Container System जो आपका है, इसमें कुछ है, मीन्स इनके जो सिस्टम है वो थोड़े अलग हैं। अब आप क्या करो, यहाँ पे कुछ टैंक्स जैसे, टंकी जैसे दिए हुए हैं, तो आप आपके घर में जो हज़ार लीटर वाली टंकी होती है, ठीक है, हज़ार लीटर वाली टंकी है, वाटर टंकी है, इसको आप समझ लो यहाँ पे एज ए फिगर माइंड में समझ लो कि ठीक है ये टैंक हमारे पास है। तो बोल रहे कि आपके पास एन टैंक है टोटल, ठीक है। अब अभी क्या है, इनमें से सबकी नंबरिंग कर दी हमने, n equal to one two three four five, ठीक है। तो यहाँ पे एन इक्वल टू फोर जो हमारा टेस्ट केस है उसके हिसाब से ले रहे हैं। तो बोला फर्स्ट टंकी हमेशा बॉटम पे होगी एंड उससे टोटल एन टंकी है तो N minus one bi directional pipe है, ठीक है, वो कनेक्टेड है, मीन्स एक टंकी से दूसरे टंकी कनेक्टेड। अब दूसरा टंकी से पानी बाई डायरेक्शनल कहने का क्या मतलब है, बाई डायरेक्शनल मीन्स दोनों तरीके से आप जब आवागमन होगा, मीन्स पानी आ भी सकता है और जा भी सकता है, ठीक है। अब बोलोगे जाएगा किस तरह के कंडीशन में, आने वाला तो समझ रहे हैं भाई कि ऐसा, ठीक है, मान लो ये ज़मीन पे है, ये कुछ एक मीटर की ऊंचाई पे है, ये दो मीटर की ऊंचाई पे, तो ऊपर से पानी आ रहा। आप समझो कि अगर ऐसा हो कि ऊपर वाला टंकी खाली हो, नीचे वाला टंकी भरा और इसी में पानी हम डाल दें, इस पाइप के थ्रू ऊपर चला जाएगा ये, मीन्स हाइट जब बढ़ेगा तो ये पा-, पानी ऊपर चला जाएगा, ठीक, तो ऐसा कुछ होगा। तो इसलिए बाई डायरेक्शनल यहाँ पे इंपॉर्टेंस है। अब देखो, अब क्या है कि आपको ये बोल रहा है कि ये एन माइनस वन रूट से कनेक्टेड है और हर एक टंकी की कैपेसिटी एक ही लीटर की है, ठीक है, एक लीटर की ही कैपेसिटी है। तो अब आते हैं यहाँ पे, अब क्वेश्चन पे आते हैं। देखो एक, एक लीटर की है, एक टंकी की कैपेसिटी है और आपको क्यू क्यूरीज दिए हुए हैं, क्यू क्यूरीज है आपके पास। क्यू क्यूरीज में क्या कर रहा है कि हर एक बार एक आपको इंटीजर मिलेगा एक्स, लेट सपोज मीन्स एक्स टंकी में, एक टैंक में ये पानी वन लीटर ऐड कर रहा है, ठीक है। मैं क्या बोल रहा हूँ कि जैसे मान लो तीन क्यूरी है, मैंने पहली क्यूरी बोली टू, मीन्स टू वाली टैंक में मैंने एक लीटर यहाँ पे पानी को ऐड किया, ठीक है। यहाँ पे एक लीटर पानी को पहले ऐड कर दिया मैंने, फिर मैं बोला फोर, तब यहाँ पे ऐड कर दिया मैंने वन लीटर पानी। उसके बाद लेट सपोज मैंने थ्री कर दिया, तीन क्यूरी थे मेरी, फिर मैंने ये कर दिया, ठीक है। हो सकता है कि मैं टू को ही दोबारा फिल कर लूँ, ऐसा मैं कहना चाह रहा हूँ। तो एक लीटर पानी उसमें डाल रहा हूँ मैं, ऐसा है। तो बोल रहा कि आफ्टर ऑपरेटिंग क्यू क्यूरीज, अब सारे क्यूरीज आपको हो गए, आपको पता है कि किस किस टंकी में कितना, कितनी बार पानी डाला गया है, तो हर बार एक ही लीटर जा रहा है। तो अब आपको बतानी है फाइनली कि लास्ट में after doing all the query Q queries, अब लास्ट में आपको कितने ऐसे टैंक होंगे जो फुल होंगे वाटर से, नंबर ऑफ टैंक, ये बताने हैं आपको, और कुछ नहीं बताना आपको, ठीक है। ये है टेस्ट केस को देखते हैं अब। देखो टेस्ट केस जैसे मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, आपका सारा जवाब उसी में है, बस उसके एक्सप्लेनेशन को ध्यान से सुन लेना ये टेस्ट केस का, और, और कुछ नहीं है। अब देखो नॉर्मल मैं हमेशा बोलता हूँ, मैंने बहुत पहले एक, अ, ब्लॉग भी लिखा था मीडियम पे, उसमें मैंने बताया था सीपी कैसे करनी है, ठीक है। तो उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। उसमें मैंने एक पॉइंट मेंशन किया था कि अपने क्वेश्चन को डेली लाइफ से रिलेट करो, ठीक है। इस पर मैंने एक यूट्यूब वीडियो भी बनाई थी, तो उसका लिंक भी आपको ऊपर आई बटन पे आ ही होगी, तो उसमें आप देख लेना। इसका मेन वहाँ पे एक पॉइंट था, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, और यहाँ पे वही चीज़ यूज हो रही है, और उस चीज़ को अगर आपने यूज किया आपका क्वेश्चन इजिली एक मिनट में बन जाएगा। मतलब एक मिनट में बन जाएगा नहीं, आपको समझ में आएगा करना क्या है। अब बस आपको Code करना, उसके बाद लॉजिक आपका क्लियर हो जाएगा। तो अब क्या होगा, देखिए इस क्वेश्चन को रिलेट करना है अपने डेली लाइफ से। आपके पास ये टंकी है घर में, ऐसे ऐसे टंकी का अरेंजमेंट हो रखा है। किसी एक टंकी में लेट सपोज आपका डिफरेंट डिफरेंट फ्लोर पे अलग अलग फ्लोर पे रखा हुआ टंकी, ये मान लो, आ, देखो अब इस फ्लोर वाइज देख रहे हो, ग्राउंड फ्लोर जीरो पे, ठीक है, और ये दोनों टंकी फर्स्ट फ्लोर पे रखा हुआ है, ये सेकंड फ्लोर पे। तो अगर सेकंड फ्लोर पे पानी आप डालोगे इस टंकी में एक लीटर, और नीचे के दोनों तीनों फ्लो-, आ, टंकी जो है वो खाली है, और ये दोनों टंकी पाइप से कनेक्टेड है, फिर यहाँ से ये पाइप से कनेक्टेड है, कनेक्टेड है, तो क्या होगा, पानी रहेगा या वहाँ से निकलेगा? निकलेगा, ऑब्वियस बात है। तो मतलब क्या है, ये पानी एक लीटर का जो है वो यहाँ नहीं रहने वाला। क्यों? क्योंकि नीचे की टंकी खाली है, ये यहाँ आएगा, फिर इसके नीचे खाली है, तो ऑब्वियस बात है यहाँ पे आ जाएगा।
और ये फुल हो जाएगा। अगर ये फुल होने के बाद भी बच गया पानी तो फिर इस हिसाब से ऐसे अरेंज होना शुरू होगा, इसमें इसमें इक्वल अमाउंट में जाएगा, ऐसा ऐसा, ठीक है। अगर जैसे कि यहाँ पे वन लीटर में पूरा हो गया, अब इसको दो लीटर का हो गया तो दोनों में आधा आधा होगा, सेम लेवल पे है। साइंस बोलेगा कि नहीं भाई एक सेम लेवल पे है तो वाटर का जो लेवल होगा, ठीक है, वो सेम होगा, ऊपर नीचे नहीं होगा। ऐसा नहीं है कि सेकंड फर्स्ट लेवल पे पानी जो है इसमें ज़्यादा हो जाएगा इसमें कम होगा, नहीं, दोनों सेम हाइट का है, सेम लेवल पे रखा है, तो वाटर का जो लेवल है वो वो भी सेम होगा, राइट। तो अगर यहाँ पे वन लीटर, हमारे पास वन लीटर कहीं पे भी पानी डालो, आप यहाँ पे डाल दो, यहाँ पे डाल दो, यहाँ पे डाल दो, किसी भी बॉक्स में डालो, आपके पास वन लीटर पानी नीचे आ जाएगा। यहाँ पे डाला दूसरा लीटर, फिर से वो नीचे आएगा, उसके बाद हाइट का अरेंजमेंट होगा, प्रेशर जो भी है अपने आप को मैनेज करके हाइट को सेट कर देगा। ऐसा समझने में आपको एक चीज़ क्लू मिला कि पानी कहाँ डाला जा रहा है उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा। मतलब क्यू में जो ये एक्स आ रहा है उसकी कोई यूज नहीं है, ठीक है। अब देखो फोर्थ लीटर के जगह आप फर्स्ट लीटर में डाल दो, क्योंकि वो फर्स्ट टैंक में डाल दो, और first tank already full full है फिर भी डाल दो, क्या होगा, रेज हो जाएगा ये लेवल, और दूसरे टैंक में फुल होगा पानी, उसका भरता जाएगा भरता जाएगा, ठीक है, और डालोगे फिर और ऊपर भरता जाएगा और उसके नेक्स्ट लेवल पे भरना शुरू होगा, राइट। तो इस वे में हो रहा, मीन्स ये एक्स का यहाँ पे जो ये आ रहा है क्यू क्यूरीज, इसका कोई ज़रूरत ही नहीं है। हमें क्या मतलब है, बस क्यू से मतलब है। क्यू क्यूरीज में कहाँ पे पानी डालो कोई फर्क नहीं पड़ रहा, लेकिन कितना पानी आ रहा वो फर्क पड़ रहा। तो क्यू मीनिंगफुल है यहाँ पे, ये मैं बोलता हूँ मीनिंगफुल है, ठीक। और ये क्यू के अंदर जो मान लो एक्स में बोल रहा हूँ वो मीनिंगलेस है, ठीक है, ऐसा है, मीन्स इसका कोई यूज नहीं है। अब आगे का कोई उस पर बात नहीं करेंगे हम, ठीक है। अब हम बस इसको इनपुट ले लेंगे बस, उसके बाद ऑपरेट होगा हमारा क्यू पे, जो ये क्यू है, राइट। अब देखो एक चीज समझना है यहाँ पे, अब हमारे पास अगर दो लीटर पानी होगा तो क्या होगा, एक लीटर यहाँ पे फुल हो जाएगा और आधा लीटर इन दोनों में जाएगा, आधा आधा लीटर। तो अगर इस दोनों टैंक को फुल करना है, हम समझेंगे कि इस लेवल पे फुल होना है, तो कितना पानी लगेगा, तो एक लीटर इसका और एक लीटर इसका, एक लीटर इसका, तो तीन लीटर हो गया यहाँ पे मिला के। तीन लीटर अगर होगा, यहाँ पे तो दो लीटर गया, अगर तीन लीटर होगा हमारे पास पानी तो ये दोनों लेवल फुल होगा। और ये अकेला ये टंकी फुल नहीं होगा, ये हमेशा इस पूरे लेवल की बात होगी, समझ रहे हो ना। ये नॉर्मल जो साइंस आप सिक्स फिफ्थ सिक्स में जो भी हम पढ़ते हैं वहाँ पे है कि ये लेवल पे अगर एक बूंद भी कम रहा तो दोनों में आधा आधा बूंद कम हो जाएगा, राइट, ऐसा समझ रहे हो। तो जब भी पूरा होगा पानी तो इस लेवल के सारे कंटेनर, इस लेवल के सारे टैंक बोलो या कंटेनर बोलो, फिर इस लेवल के सारे या तो नहीं होंगे, तो पूरे होंगे तो ये सब के या तो नहीं होंगे। अब हम बात करते हैं कि लेवल वाइज कितनी ज़रूरत पड़ेगी।
तो अब इसको क्वेश्चन को मैं मूव कर देता हूँ ये वाटर सिस्टम से ट्री पे। ये नोड कनेक्टेड यहाँ पे जस्ट उल्टा है, ऊपर हम लोग रूट को लिखते हैं, ठीक है, ऐसा कुछ है। लेट सपोज ये ऐसा है, ठीक है, ये ओके, थोड़ा सा डायग्राम भी देख कर बनाना पड़ेगा क्योंकि कंफ्यूजिंग हो जाएगा वरना, ठीक है। अब देखो यहाँ से ये लेवल, ये लेवल, ये लेवल और ये लेवल, ठीक है, इसका एक ही लेवल रखते हैं। अब देखो फर्स्ट लेवल पे एक टंकी है, ये ऑब्वियसली हमेशा एक ही रहेगी। इससे कनेक्टेड यहाँ पे दो टंकी है टोटल, इस लेवल पे टोटल पांच टंकी है। तो अगर हमारे पास मान लो मैं बोल रहा हूँ कि एक लीटर पानी है तो कहाँ तक जाएगा, यहीं तक फिल होगा, ठीक। अगर हमारे पास तीन लीटर पानी है तो यहाँ तक दोनों में फिल हो जाएगा, ठीक है। अगर हमारे पास दो लीटर पानी है तो एक ही तक तो होगा ना, बीच में आएगा, इसमें पूरा नहीं हो पाएगा। आप समझ रहे हो ना, ये पूरा नहीं हो पाएगा, पूरा नहीं मतलब वो तो अधूरा रह गया, तो पूरा कहाँ तक रहा, तो नीचे तक ही। अगर हमारे पास पाँच दो सात एक आठ लीटर पानी है तो फिर ये कंप्लीट जाएगा ऐसे। लेकिन अगर हमारे पास सात रहा तो, तो फिर यहीं पे रहेगा। देखो हिंट कहाँ मिल रहा, ये प्रीफिक्स सम हो रहा one one two three three five eight, और अब हमारी वैल्यू जो है कहाँ पे लाई कर रही है, सेवन, इस थ्री और एट के बीच में लाई कर रही है, तो यही थ्री ए वाला आ जाएगा। तो तीन नोड फुल होंगे। अगर टू है तो टू यहाँ पे लाई कर रहा है, तो टू थ्री और वन के बीच में लाई कर रहा है, तो जो पहले वाली वैल्यू जो कंप्लीट हो चुकी है बस, तो ये समझ लो कि एक एंड पॉइंट जैसा है। तो यहाँ पे अगर वैल्यू एग्जैक्ट एट पे आ रही है तो ठीक है, नहीं आ रही है तो फिर उसके नीचे वाली वैल्यू होगी, ठीक है। अब आप क्या करोगे, अब इसको प्रोग्रामिंग वे में समझते हैं। लॉजिक अपना क्लियर हो रहा, तो लॉजिक क्लियर हो रहा तो अब अपना प्रोग्रामिंग में आता है। सबसे पहले क्या करना होगा हमें, हमें इस ग्राफ को कंस्ट्रक्ट करना होगा। इस ग्राफ से मुझे level wise, level wise number of node निकालने होंगे, ठीक है। जो कि आपको वन, यहाँ पे टू और वो फाइव जो मैं लिख रहा हूँ, ये level wise number of node निकल गया। अब ये level wise number of node निकालने के बाद मुझे प्रीफिक्स सम लेना पड़ेगा। किसका, prefix sum of number of node, number of node according to level, according to level, level wise मुझे प्रीफिक्स सम लेना होगा नंबर ऑफ नोड का। तो ये हो जाएगा आपका वन थ्री एट, इसको ऐसे लिख देते हैं, तो ये है आपका, ठीक। अब प्रीफिक्स सम लेने के बाद ये किसके बीच में लाई कर रहा है ये कैसे निकलेगा, तो आप लीनियर सर्च से निकाल सकते हो, लेकिन फिर आएगा आपको टी एल ई, तो उससे बचने के लिए आप लगाओगे बाइनरी सर्च।
अब बाइनरी सर्च लगाओ, मैंने यूज किया है अपर बाउंड का कंसेप्ट, ठीक है, सेम ही लगभग उसी के जैसा चीज़ है, तो आप इस चीज़ को भी कर सकते हो, राइट, ठीक है। अब यही चीज़ को हम लोग ये चार पांच जो हिंट आपको यहाँ पे मैंने बताया उसी चीज़ को एक एक करके सीरियल वाइज मैं एक्सप्लेन करूंगा कोड में, मतलब कोड में इम्प्लीमेंट कर रहा हूँ, ठीक है। तो देखते हैं कोड को। कोड ऐसे देखने में तो बड़ा लग सकता है, बट अगर आप पॉइंट वाइज देख रहे हो तो कोई दिक्कत नहीं होगी। यहाँ पे सबसे पहले इनपुट लिया गया है, मैं थोड़ा सा गैप दूंगा हर बार, ठीक है, ताकि आपको समझ में आए। ये इनपुट है एज इट इज जो आने वाला है आपका एन और क्यू, आ गया इनपुट। एडजेंसी लिस्ट आपका इनिशियलाइज्ड हो गया एंड इसमें वेक्टर जो है आपका, सॉरी आपके सारे एजेस कनेक्ट कर दिए, तो बाई डायरेक्शनल है, तो मैं यहाँ पे जीरो इंडेक्सिंग पे चल रहा हूँ ताकि जीरो और वन के बीच में फिर कंफ्यूजन ना हो, ठीक है। तो मैं नोड को जीरो से ट्रीट कर रहा हूँ, तो वन पे आएगा, वन बेस्ड इंडेक्सिंग है, माइनस वन माइनस वन कर दिया दोनों में, तो जीरो बेस्ड पे चला गया ये। तो इस चीज़ को मैं रख रहा हूँ ताकि कंफ्यूजन ना हो, क्योंकि मैंने ट्राई किया वन बेस्ड के साथ, थोड़ी सी प्रॉब्लम होने लगी थी, ठीक है। तो ये आपका ग्राफ कंस्ट्रक्ट हो गया। ग्राफ कंस्ट्रक्ट होने के बाद देखो अब मुझे लेवल वाइज चाहिए ना, आप इसको बी एफ एस से भी बना सकते हो, आप इसको डी एफ एस से भी बना सकते हो। मैंने इसको डी, बी एफ एस से बनाया। पहले ये अगर इस नोड की बात करें तो इससे कितने कनेक्टेड है, तो ये दो कनेक्टेड है। इन दो से कौन कौन कनेक्टेड है, ये तो चार कनेक्टेड है बस। तो इसकी अगर लेवल में जीरो रख रहा हूँ तो इससे जो जो कनेक्टेड उनके क्या होंगे लेवल, इनके लेवल प्लस वन। वही चीज़ कर रहा हूँ मैं, हाइट इनिशियलाइज किया, विजिटेड रख रहा हूँ, कौन कौन सा विजिट हो गया, और एक क्यू इनिशियलाइज किया जिसमें पहले जीरो जा रहा। जीरो क्यों, क्योंकि मैंने माइनस वन कर रखा है। अब जीरो बेस्ड इंडेक्सिंग की बात कर रहे हैं तो वन नोड हमेशा ग्राउंड था, अब ये जीरोथ नोड की बात हो गई जो सिर्फ मेरे कोड के हिसाब से, क्वेश्चन नहीं बदलेगा, राइट, ठीक है। तो जीरो नोड चला गया क्यू में, विजिट कर लिया हमने, इसकी हाइट जीरो है, ग्राउंड नोड, ठीक। अब हम क्यू जब तक नहीं खाली होगा तब तक ये चलेगा, जो कि नॉर्मल बी एफ एस आपका, और आपको यहाँ पे हाइट अपडेट होगा और बाकी सारा वही कोड है जो आपको पता है, ठीक है। तो इसमें यही करते हैं, इस करेंट नोड की बात कर रहे हैं, थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन ही कर देता हूँ। इस करेंट नोड की बात करें, इससे कनेक्टेड जितने नोड हैं अगर वो विजिटेड नहीं है, अब विजिटेड क्यों मैं बोलूँगा, अगर यहाँ पे बात करूँगा तो इससे कनेक्टेड तो ये भी है ना, मैं वापस यहाँ पे नहीं आऊँगा, नीचे जाऊँगा, तो इसलिए विजिटेड को भी चेक करना जरूरी है यहाँ पे, ठीक है। ओके, तो हाइट अपडेट हो जाएगा, तो सबकी हाइट मुझे मिल गई। हाइट मिलने का मतलब क्या हुआ, देखो हाइट मिलने का मतलब ये हुआ है, कि जो यहाँ इस एग्जांपल के हिसाब से हमारा क्या होगा, ये फर्स्ट ये फर्स्ट जो जीरो है इसकी जीरो यहाँ से जो कनेक्टेड ये है, ठीक है, इसकी वन पे आ गई है, यहाँ से कनेक्टेड ये है, ये वन पे है, इससे तीन नोड जो ऐसे कनेक्टेड है, ये सब टू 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 पे है और इस पे ये कनेक्टेड ये भी टू पे है, राइट। ऐसा कुछ मुझे मिल गया यहाँ पे, height of x equal to something. अब देखो हाइट जो है वो एन तक ही है, इसकी है इंडेक्सिंग, मैं जीरो बेस्ड इंडेक्सिंग चल रहा हूँ, कंफ्यूज नहीं करना बार बार, ठीक है, इसीलिए मैंने जीरो बेस्ड मैचिंग चेंज किया। अब देखो मैप में मैं क्या कर रहा हूँ, अब मुझे काउंट करना ना कि वन लेवल पे कितने हैं, टू लेवल पे कितने हैं, तो टू वाले कैसे काउंट करूँगा मैं, उसकी फ्रीक्वेंसी ले लेनी है, रख लिया यहाँ चेक पॉइंट, यहाँ पे अब चेक पॉइंट पे मैं रखूँगा डायरेक्ट मैंने यहाँ पे सीधे प्रीफिक्स सम ही लेता चला गया, क्योंकि देखो पहले आपने सम लिया कि चलो यहाँ पे दो नोड है, फिर प्रीफिक्स सम लोगे, तो डायरेक्ट मैंने क्या किया, एक वेरिएबल यूज किया, वेरिएबल में सम लिया और ये प्रीफिक्स सम आपका लेते हुए चेक पॉइंट में ऐड करते हुए चला गया। तो यहाँ पे हुआ क्या है, यहाँ पे हुआ ये कि यहाँ पे काउंटिंग इसको मिली क्या है, जीरो पे वन नोड है, तो फ्रीक्वेंसी वन रिटर्न किया तो चेक पॉइंट में वन चला गया। यहाँ पे ये रिटर्न कर रहा है टू, जो ये आपका है लेवल वाइज ये, तो टू रिटर्न करेगा मैप से, और ये वन प्लस टू क्या हो रहा है, आई आई टी ऑफ सेकेंड, ये S M plus equal to, ठीक, तो वन प्लस टू जो कि थ्री प्रीफिक्स सम हो गया, और यहाँ पे फोर है तो three plus four seven, four return करेगा आपको मैप वाला आई टी प्लस सेकेंड, और जो पहले से आ रहा वो तो प्रीफिक्स सम आपका कैलकुलेट हो गया और चेक पॉइंट में ऐड हो गया, ठीक। क्यू क्यूरी मैं ले लिया हूँ जिसका कोई मतलब नहीं है, तो एज इनपुट आ रहा तो आपको लेना ही होगा, अदरवाइज आपको थोड़ा सा एरर आ जाएगा बफर में, ठीक है, ओके। अब ये हो गया, उसके बाद मैंने आपको क्या बोला, अब आपको सर्च करना है ये जो क्यू आपका है वो किसके बीच में लाई कर रहा है, तो जिसके बीच में लाई कर रहा है अगर वो इक्वल टू वाला कंडीशन होगा तो ठीक, नहीं तो अगर उसके बीच में लाई कर रहा होगा तो लोएस्ट वाले की बात करेंगे। वही चीज़ को बस मैं अपर बाउंड से उसकी वैल्यू निकाल लूँगा यहाँ से स्टार लगाकर। अगर स्टार आप नहीं लगाओगे तो ये इटरेटर रिटर्न करता है, ठीक है। तो डायरेक्ट स्टार निकाल लगाने से क्या होगा, उस पोजीशन पे जो वैल्यू है किस पे, चेक पॉइंट वाले पे, तो चेक पॉइंट वाले एरे में जो वैल्यू है इसके रिस्पेक्ट में चेक करके आपको मिल जाएगी, वही चीज़ मुझे मिल जाएगा, और यही चीज़ आपको पूछ रहा था क्वेश्चन में, ठीक है। तो आपका नंबर ऑफ फुलफिल्ड हो जाएगा। हम देखो यहाँ पे जो भी बात कर रहे हैं ये फुलफिल्ड की बात कर रहे हैं कि अगर यहाँ तक फुल होना है सब सारे टैंक को तो कितना पानी लगेगा, तो अगर हमारे पास क्यू लीटर पानी है तो कितने टैंक को हम फिल कर पाएंगे, ये हो गया क्वेश्चन, ठीक है।
ठीक है, आई होप आपको क्लियर हो गया होगा, राइट। ओके, तो अगर ये check point dot push back, sorry ये छूट गया ना, हाँ, तो check point dot push back in जो रखा है मैंने कि अगर सारे नोड हो गए, ठीक है, तो, तो ये लास्ट वाला पोजीशन है, अगर उससे बड़ी वैल्यू आती है तो भी फिर इसी पे जाएगी, राइट। अगर लेट सपोज हमारे पास नोड थ्री है, मैं बोल रहा हूँ कि पंद्रह लीटर मैंने पानी डाल दिया, तो क्या होगा, सारे टैंक फुल हो जाएंगे, उससे ज़्यादा वो होगा, बट फिर क्या होगा, कुछ नहीं होगा, ऐसा कुछ मतलब वो मेंशन नहीं है, ठीक। सो आई होप आपको Question एक्सप्लेनेशन एंड Code आपको समझ में आया होगा। अगर आपको कोई डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ एंड हम लोग उस पर बात कर लेंगे, ठीक है। एंड Question का लिंक, Code का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, telegram channel का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप जाकर देख लेना। एंड किसी भी तरीके का फीडबैक, कंप्लीमेंट कुछ भी हो तो यार बताना, फीडबैक इंप्रूव करने के लिए होगा, कंप्लीमेंट कहीं ना कहीं मुझे कॉन्फिडेंस देगा कि ठीक है मैं जो कर रहा हूँ वो सही है और आपको मेरा एक्सप्लेनेशन समझ में आ रहा है, राइट। इसी होप के साथ मैं अगले वीडियो में मिलूंगा। आप टिल now bye bye.